Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने application form तो फिल कर दिया है, सक्सेसफुली उनका सबमिट भी हो गया है, लेकिन पेमेंट नहीं किया है, तो एनटीए ने उन कैंडिडेट्स के लिए पेमेंट के लिए फैसिलिटी दोबारा से ओपन की है जिन कैंडिडेट ने नीट के application form में पेमेंट कंप्लीट नहीं किया है। ये जो फैसिलिटी है ये 29 मार्च 24 से लेकर के 31 मार्च 24 तक है। तो ऐसे कैंडिडेट जिनका application form तो सबमिट हो गया है नीट का, लेकिन पेमेंट कंप्लीट नहीं हुआ है, वो पेमेंट कर सकते हैं। ये लास्ट चांस दिया है एनटीए ने। मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आपने पेमेंट करना है। हालांकि इस प्रकार का अभी तक एनटीए ने कोई नोटिस वगैरह नहीं दिया है, लेकिन जिन कैंडिडेट्स ने पेमेंट नहीं किया है उनके मोबाइल पर वॉइस मैसेज आ रहा है। तो जिन कैंडिडेट ने अभी तक पेमेंट नहीं किया है, लास्ट चांस है 29 से 31 मार्च तक पेमेंट कर सकते हैं NEET 24 application form के लिए। तो सबसे पहले आप इसकी वेबसाइट NEET dot N T A online dot in पर विजिट करेंगे। इस प्रकार का इंटरफेस आएगा यहाँ पर, जहां पर आपने application form फिल किया था। यहाँ एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डाल करके और यहाँ पर जो सिक्योरिटी पिन है यहाँ डाल करके आप लॉगिन करेंगे तो लॉगिन हो जाएंगे इसमें आगे। लेकिन आप अगर application form भूल गए हैं या पासवर्ड भूल गए हैं तो यहां से आप रिट्राइव कर सकते हैं। तो अगर application form आप भूल गए हैं तो फॉरगेट application form पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ कैंडिडेट नेम देंगे, ईमेल एड्रेस देंगे, सिक्योरिटी पिन इंटर करेंगे, सबमिट करेंगे तो आपके मेल पर आपके एप्लीकेशन नंबर आ जाएंगे। अगर पासवर्ड आप भूल गए हैं तो रीसेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे और पासवर्ड पर क्लिक करने के बाद यहाँ सेलेक्ट ऑप्शन में दो ऑप्शन है, या तो आपने जो क्वेश्चन दिया था, सिक्योरिटी क्वेश्चन दिया था, उस पर क्लिक कर सकते हैं, उसका आंसर दे सकते हैं। अदरवाइज आप ईमेल एड्रेस दे दें अपना। ईमेल एड्रेस देने के बाद में आप जैसे ही आगे प्रोसीड करेंगे, इसमें सेलेक्ट ऑप्शन में यहाँ पर आप एप्लीकेशन नंबर टाइप करेंगे, ईमेल टाइप करेंगे, सिक्योरिटी पिन टाइप करेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके पास पासवर्ड सेट करने का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ आप पासवर्ड सेट कर सकते हैं, वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो आपका पासवर्ड सेट हो जाएगा और आप फिर लॉगिन करेंगे। जो लॉगिन का मैंने प्रोसीजर बताया है, यहाँ पर फिर से आप एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे और पासवर्ड डालने के बाद में यहाँ पर आप पासवर्ड डालने के बाद सिक्योरिटी पिन डालेंगे, लॉगिन करेंगे तो आप लॉगिन हो जाएंगे। जैसे ही लॉगिन होंगे इस प्रकार का इंटरफेस आपको यहाँ दिखाई देगा। यहाँ पर आपका नाम होगा, एप्लीकेशन नंबर होगा, fees पेमेंट में आपका इनकम्प्लीट दिखाई देगा अगर आपने fees पेड नहीं किया है तो। तो यहाँ पर अगर आपने fees पेड कर दिया है तो इस प्रकार का ऑप्शन मिलेगा आपको, fees पेमेंट कंप्लीट लिखा आएगा, डाउनलोड application form आएगा, तो इसका मतलब आपका fees कंप्लीट हो चुका है। लेकिन आपने पहले अगर fees पेमेंट नहीं किया या किसी वजह से आपका fees कंप्लीट नहीं हुआ था तो यहाँ इनकम्प्लीट लिखा हुआ आएगा। तो यहाँ पेमेंट पर आप यहाँ क्लिक करेंगे। जैसे ही पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास पेमेंट के लिए यहाँ पर ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर पे नाउ का ऑप्शन आएगा, जो भी आपकी कैटेगरी आपने फिल किया था उसके अकॉर्डिंग यहाँ अमाउंट आएगा। और आपका जो पहले आपने इसके लिए अटेम्प्ट कर रखा है पेमेंट के लिए तो यहाँ शो होंगे कितनी बार आपने पेमेंट किया था, वो रिजेक्ट हो गया, सक्सेसफुल नहीं हुआ है। अगर नहीं किया तो ये डिटेल नहीं आएगी आपके पास। पे नाउ पर क्लिक करेंगे, पे नाउ पर क्लिक करेंगे तो किसी भी मोड से आप यहाँ ये पेमेंट कर देंगे। तो इसमें मैं मान लो यहाँ पर एच डी एफ सी पर क्लिक करता हूँ, तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो credit card, debit card, net banking और यूपीआई से भी आप इसमें पेमेंट कर सकते हैं। यूपीआई का मतलब आपके पास फोन पे है, गूगल पे है, जो भी है उससे जनरेट क्यूआर पर करेंगे और क्यूआर स्कैन करके भी कर सकते हैं, या फिर आप यूपीआई आईडी यहाँ डाल करके वेरीफाई यूपीआई पर क्लिक करेंगे, बैंक का नेम आ जाएगा जिसके नाम पर है और मैक पेमेंट पर क्लिक कर देंगे तो आपका पेमेंट हो जाएगा सक्सेसफुली। पेमेंट हो जाएगा तो आप इस ऑप्शन में आ जाएंगे और डाउनलोड application form का आपके पास ऑप्शन मिल जाएगा। fees यहाँ कंप्लीटेड लिखा आएगा और आप अपने application form को डाउनलोड कर लीजिएगा। तो ध्यान रहे ये जो फैसिलिटी है ये फिर से बता देता हूं, एनटीए ने 29 मार्च से लेकर के 29 मार्च से लेकर के थर्टी फर्स्ट मार्च तक दी है ये फैसिलिटी। 29 मार्च टू थर्टी फर्स्ट मार्च तक ये फैसिलिटी है, तब तक आप पेमेंट कर सकते हैं और इसका कंफर्मेशन पेज का प्रिंट ले सकते हैं। मैं आपको यहाँ सलाह ये दूंगा कि आप तुरंत पेमेंट कर दें। अगर आपने पेमेंट नहीं किया है, पेमेंट करना चाहते हैं तो आप तुरंत पेमेंट कर दें यहाँ पर। तो ये जानकारी थी, जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक पेमेंट नहीं किया है उनके लिए ये गुड न्यूज है, और जिन्होंने पेमेंट कर दिया है, application form का प्रिंट ले लिया है, तो उनके लिए कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है यहाँ पर। तो ये मैंने जानकारी आपको दे दी है, कहीं आपको नोटिस मिलेगा नहीं, क्योंकि यह जिन्होंने नहीं किया है उनके मोबाइल पर वॉइस कॉल आ रहा है, हो सकता है आप वॉइस कॉल अटेंड कर पाए या नहीं कर पाए, तो इसलिए मैंने सोचा इसके बारे में ये एक वीडियो बना दिया जाए। तो जिन कैंडिडेट्स ने पेमेंट नहीं किया है उनका पेमेंट हो जाएगा, उनका application form कंप्लीट हो जाएगा। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।